हेलो स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं टीडी कॉलेज में होने वाले Entrance Exam के बारे में, जो कि बीएससी और एजी मतलब एग्रीकल्चर और एमएससी एजी के बारे में। लेकिन आज हम डिस्कस करेंगे आप लोगों से बीएससी एजी के बारे में कि आपको कौन सा बुक्स लेना चाहिए और किस बुक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। तो चलिए सीधे बात करते हैं कि कौन से बुक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं और किस बुक से आपको पढ़ना अनिवार्य है। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा।
तो स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे आप लोगों से कि एग्रीकल्चर में कौन से टीडी कॉलेज में क्वेश्चन पूछे जाएंगे और रीजनिंग से, हिंदी से, मैथ्स से, केमिस्ट्री से कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और उसके लिए कौन सी बुक ज़रूरी है और उसमें कौन-कौन से इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले हमारे पास है एग्रीकल्चर का नेम राव सुंडा, जो कि हम इसके बारे में ही बताएंगे। आपको ले लेना है, कहीं पे भी मार्केट में किसी जगह मिल जाएंगे, टीडी कॉलेज के जस्ट बगल में भी मिलता है। यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा रिवीजन करने वाला है चीज़ है तो एग्रोनॉमी। एग्रोनॉमी अगर आपने रिवीजन कर लिया तो इस नेमराव सुंडा से 20 से 25 क्वेश्चन आपके मिल जाएंगे। तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्रोनॉमी के। सेकंड आपका है एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स। यहाँ पे एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स है, एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और प्लांट पैथोलॉजी से पूछे जाएंगे। और अगला है एंटोमोलॉजी से और जनरल एग्रीकल्चर से। जनरल एग्रीकल्चर से, जनरल एग्रीकल्चर से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एग्रोनॉमी से, हॉर्टिकल्चर से, एंटोमोलॉजी से, प्लांट पैथोलॉजी से और अगला आपका एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स से। तो ये है आपका नेमराव सुंडा का बुक। हमने बता दिया कि कौन-कौन सा टॉपिक सबसे बेस्ट है। इसमें आप देख लीजिए भी एग्रोनॉमी के ये टॉपिक्स हैं और इससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो 20 से 25 क्वेश्चन, 20 से 25 क्वेश्चन इस बुक से आपको मिल जाएंगे ऑटोमेटिक, और 25 क्वेश्चन आपके अगर मिल गए तो 25 क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। कंप्लीटली मैं सिर्फ एग्रोनॉमी का बात कर रहा हूँ जिसमें से 20 से 25 क्वेश्चन मिल सकते हैं, और बाकी का बात नहीं कर रहा हूँ कि इकोनॉमिक्स और आपके प्लांट पैथोलॉजी से कितने मिलेंगे। प्लांट पैथोलॉजी से कुल मिला के आपके 40 से 50 क्वेश्चन इस बुक से मिल सकते हैं। 40 से 50 क्वेश्चन इस बुक से आपको आसानी से मिल सकते हैं। तो आपको ये बुक्स ले लेना चाहिए और इस बुक्स को आपको पढ़ना चाहिए। ध्यान दीजिएगा, हम कोई प्रचार नहीं कर रहे हैं, हम खुद ही टीडी कॉलेज में इसमें स्टडी कर रहे हैं एमएससी एंटोमोलॉजी से, इसलिए हमें लगा जो बुक्स वो मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ और बता रहा हूँ आपको। अगर आपको मर्जी है तो लीजिए, नहीं मर्जी है तो न लीजिएगा। मैंने देखा कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इस बुक से पुटअप किए गए हैं, आया है इस क्वेश्चन से, इसलिए बता रहा हूँ।
तो हम एग्रीकल्चर के 50 क्वेश्चन की बात कर चुके हैं। अगर अगला बुक है आपको मिलेगा पी लक्ष्मण राव का आता है, अगर आपको लेना है तो पी लक्ष्मण राव का ले लीजिए। इसमें आप देख पाएंगे बहुत ही बेहतरीन चीज़ें दी गई है। यहाँ एग्रोनॉमी की देख रहे हैं, अगर आप अच्छे से देख पाइए तो देख लीजिए। इसमें एग्रोनॉमी के सबसे बेहतरीन क्वेश्चन दिए गए हैं, जो कि टीडी कॉलेज या आईसीआर का कोई भी बुक्स लेंगे उससे भी बेटर ये क्वेश्चन दिए गए। जेनेटिक्स के भी दिए गए हैं, सभी के एकदम क्वेश्चन आपको दिए गए हैं। आप ये बुक्स तो हम कहेंगे ज़रूर खरीदिएगा, माइक्रोबायोलॉजी के लिए भी बेस्ट है। तो ध्यान दीजिएगा पी लक्ष्मण राव के भी बुक्स हैं। इन दोनों को आप पढ़ लिए तो हमें लगता है टीडी कॉलेज के 50 क्वेश्चन आप कर ले जाएंगे। सिर्फ नेम राव अगर सुंडा का, सिर्फ नेम राव सुंडा का आप बुक पढ़ लेते हैं तो उससे ही आपके 50 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। ये तो सिर्फ नॉलेज के लिए I C R, J R F, S R F, NET, A S R B के लिए आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। अगला बात करते हैं हिंदी की, कि हिंदी में कौन सी क्वेश्चन और कहाँ से सबसे ज़्यादा पूछी जाएगी। तो यहाँ पे हमारे, हमारे पास है हिंदी की लूसेंट की बुक है, जो कि सामान्य हिंदी की आती है। सिर्फ इसे ही सिंपली आपके पास अगर सेकेंड हैंड पुराना कोई भी लूसेंट की हिंदी है तो हिंदी में कुछ बदलने वाला नहीं है, सेम टू सेम वही चीज़ रहता है। इसमें आपको देख लीजिए कि वर्णमाला, इसमें से आपको सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाएंगे ये मैं बताता हूँ। सबसे ज़्यादा आपसे पूछे जाएंगे संधि से, फिर उसके बाद समास से, फिर उपसर्ग से, फिर पर्यायवाची, विलोम, फिर उसके बाद मुहावरे और लोकोक्तियाँ या कहावतें पूछी जाती हैं, छंद और अलंकार। इससे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उससे के अलावा कोई भी क्वेश्चन ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। ये बुक्स को अगर देखेंगे, देखिए यहाँ पे बहुत सारे हम आपको दिखा दे रहे हैं। यहाँ आप देख रहे हैं संधि, संधि से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे। शुद्ध अशुद्ध वर्ड पूछे जा सकते हैं आपसे सबसे ज़्यादा। आपसे लेखक का नाम पूछ लिया जाएगा कि ये लेखक द्विवेदी युग के कौन से लेखक थे, भारतेंदु हरिश् भारतेंदु के बारे में पूछ लिया जाएगा, आधुनिक काल में कौन से लेखक थे, भारतेंदु युग में कौन थे, ये सब चीज़ें आपसे पूछ ली जाएगी। तो हिंदी में बहुत ज़्यादा टफली क्वेश्चन नहीं बनते हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आता है, बहुत ही सिंपल हिंदी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
स्टूडेंट बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप कर ले जाएंगे हिंदी के, हमें 99% बिलीव है। तो ये हुआ हिंदी के बारे में, हमने बता दिया हिंदी के जो कि आपके यहाँ पे 10 क्वेश्चन है। हमने रीजनिंग भूल गया हूँ तो रीजनिंग के बारे में बताते हैं। हिंदी का सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे थे हमारे यूट्यूब पे, तो मैं हिंदी के बारे में बता दे रहा हूँ। अब आता है आपका रीजनिंग। रीजनिंग के 15 क्वेश्चन है, तो रीजनिंग का ये बुक तो हर किसी के पास है होगा, क्योंकि अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं या तो किसी भी चीज़ का एंट्रेंस का एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके पास बुक होनी चाहिए। तो इसमें से कौन सी बुक्स में से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन क्या पूछे जाएंगे ये भी ध्यान दीजिएगा। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपका, ये हिंदी में दिया है, पासा से, कैलेंडर से, घड़ी से। अगला है रक्त संबंध से पूछे जाएंगे और वर्णमाला करना है, जैसे ये सिर्फ ये टा, टाल का स्पीक से एक खास संबंध है, तो इसी तरह हॉनेस्ट का ट्रूथफुल से वैसा ही संबंध है। इसी तरह का अनुसरण करते हुए लिसन का संबंध क्या है, ये आपको बनाना है। तो बहुत ही सिंपल रीजनिंग पूछी जाती है, बहुत ज़्यादा हार्ड आपसे रीजनिंग नहीं पूछी जाती है। आपसे ये भी पूछ ली जाएगी, जैसे मैं बता दे रहा हूँ, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं, अगर देखना चाहें तो देख लीजिए, जूम करके दिखा रहे हैं। यहाँ पर लिखा है जैसे आभूषण सोना, आभूषण सोना तो फर्नीचर क्या होगा, तो क्या होगा, आभूषण सोना से बनता है तो फर्नीचर किससे बनेगा, लकड़ी से। तो ऐसे ही सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं रीजनिंग से, बहुत ही ज़्यादा नहीं, रीजनिंग के बहुत ज़्यादा नहीं, कोडिंग डिकोडिंग टेस्ट से पूछे जाएंगे आपके, इंग्लिश के अल्फ़ाबेट टेस्ट नोट करते जाइएगा अपना, शब्द संरचना, फिर उसके बाद सीधे आपको आना है क्रम व्यवस्था परीक्षण, सीधे आपको क्रम व्यवस्था परीक्षण पे आ जाना है। फिर थोड़ा सा चित्र पूछेगा आपसे और पासा से क्वेश्चन रहेंगे, घड़ी से रहेंगे, और उसके अलावा और कोई क्वेश्चन पूछने वाले नहीं है। तो ये हो गया रीजनिंग के बारे में। अब आग, अगला आपका आता है मैथ के बारे में। तो मैं यही बताऊंगा कि मैथ के आपके पास बुक होंगे, ट्रिकली मैथ, ट्रिकी मैथ के नाम से आता है मार्केट में, वो खरीद लीजिएगा। मेरे पास नहीं है इस समय, नहीं तो मैं आपको बता देता। अगला आता है केमिस्ट्री के बारे में, जो कि 15 क्वेश्चन आते हैं।
तो पंद्रह क्वेश्चन जो केमिस्ट्री आते हैं, आप इसमें से, इसमें भी केमिस्ट्री रहते हैं, आप इसमें भी दोहरा ले सकते हैं। इसमें केमिस्ट्री रहते हैं जिससे आप रिवीजन कर सकते हैं। कुछ सुनने में आ रहा है कि करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चन, दो चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये है करंट अफेयर्स की सबसे अच्छी बुक्स होती है, आप उसे ले सकते हैं। ये मेरा पढ़ा हुआ बुक है, देख रहे हैं, अगर मैं प्रचार करता तो फटी फटी बुक्स न मिलती मुझे, मुझे अच्छी बुक्स मिलती है। मेरा खुद का पढ़ा हुआ बुक्स है जो कि मैं एग्रीकल्चर के लिए पढ़ा हूँ। तो मैंने दो बुक्स बताया है, नेम राव सुंडा का और एग्रीकल्चर का, ये जनरल एग्रीकल्चर का, ये भी मैंने पढ़ा हुआ है। आपको देखते होंगे तो टिक लगा है यहाँ पे, बहुत सारे जगह देखेंगे टिक लगेगा रहेगा। तो जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मोस्ट है आप लिखें, सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट रहते हैं उस पर टिक हमने लगा दिया है पहले से ही। तो मैंने यहाँ पे आपको एग्रीकल्चर के नेम राव सुंडा के बारे में बताया, जिसमें आपको हमने पहले ही बता दिया कि आपको एग्रोनॉमी पढ़ना है, हॉर्टिकल्चर पढ़ना है, एंटोमोलॉजी पढ़ना है, एक्सटेंशन अगर पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है इकोनॉमिक्स, एग्रोनॉमी, सॉइल साइंस, ये सब चीज़ें पढ़ना होगा आपको। तो चलिए स्टूडेंट, आज हमने आपको बता दिया पूरी तरह से कि आपको बीएससी एजी के लिए कौन सी बुक्स पढ़नी है और कौन सी बुक्स इंपॉर्टेंट है, सभी चीज़ों के बारे में बता दिया। तो चलिए फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट video में, और नेक्स्ट video में आपको सिर्फ एग्रीकल्चर के क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाएंगे और हो सकेगा तो केमिस्ट्री के भी क्वेश्चन और रीजनिंग के भी प्रोवाइड किया जाएगा। आपके अगर अच्छे कमेंट्स आए तो हम ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। तो आप नेट से कम तैयारी करिए, सबसे ज़्यादा बुक से तैयारी करिए, यही हम कहेंगे, क्योंकि नेट से तैयारी करते करते आपके टाइम आ जाएगा। आप नेट से तैयारी करने लायक नहीं है। बुक है, बुक से तैयारी करिए, क्वेश्चन सॉल्व करिए, यही उम्मीद करते हैं। और video को लाइक कर दीजिएगा, शेयर उन बच्चों को कर दीजिएगा जो टीडी कॉलेज में फॉर्म भरे हैं बीएससी के लिए। तो चलिए स्टूडेंट, फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।